Everyone, welcome back to Let's Crack Judiciary. This is me, Vasu Dev Monga. Uh, and we have a very, very important as well as a landmark judgment of the Supreme Court on the right of a married Muslim woman. कि मैरिड muslim women divorce के बाद कहां पर जाके maintenance को क्लेम कर सकती है, कौन से लॉ में maintenance को क्लेम किया जा सकता है। You see, we are going to talk about एक ऐतिहासिक फैसला है Supreme Court का, और ये जजमेंट है, this judgment is Mohammad Abdul Samad versus State of Telangana 2024 Supreme Court judgment. Mohammad Abdul Salam versus State of Telangana versus uh, 2024 Supreme Court judgment. As you guys know कि सेक्शन 125 ऑफ द सीआरपीसी एक सेकुलर प्रोविजन है जो कि इररिस्पेक्टिव ऑफ द रिलीजन सबको maintenance प्रोवाइड करता है, चाहे वो वुमेन एक हिंदू रिलीजन से हो, एक muslim रिलीजन से हो, पारसी रिलीजन से हो, चाहे वो क्रिश्चियनिटी को ऑब्जर्व करते हो, she can claim the maintenance under section number 125 of the criminal procedure code. ये एक लॉ हम लोगों ने बहुत पहले से शाह बानो बेगम केस में सीखा हुआ है, राइट। तो बेसिकली ये जो आज का नया केस लॉ आया है ये कहां पर हिस्टोरिक हो जाता है, ये बात करेगा एक muslim women जिसका डाइवोर्स हो चुका है, डाइवोर्स होने के बाद वो maintenance कहां पे क्लेम कर सकते हैं, वो maintenance को कहां से क्लेम कर सकते हैं। अब ये भी है कि शादी कौन से लॉ में करी गई थी, क्योंकि एक muslim women के पास शादी करने के अधिकार भी तो एक पर्सनल लॉ में है और एक स्पेशल मैरिज एक्ट में है। Any women, any Muslim women living in India, जो भी एक muslim women है जो कि इंडिया में रहते हैं, वो एक पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग भी मैरिज कर सकती है, प्लस एक muslim, एक यहां पे स्पेशल मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग भी शादी को कर सकते हैं। तो लॉ पॉइंट को देखते हैं। पहला, पहला पॉइंट तो वही है जो कि हम लोगों ने सदियों से सुना है कि सेक्शन नंबर 125 ऑफ द सीआरपीसी, 125 ऑफ CrPC, it applies to all the married women including Muslim married women, कि यानी कि 125 ऑफ द सीआरपीसी में सबको maintenance मिलेगी, चाहे वो एक हिंदू रिलीजन से वुमेन है, चाहे muslim से है, चाहे पारसी से है, तो चाहे क्रिश्चियन से वो बिलोंग करते हैं। अगर ये एक सेकुलर प्रोविजन है सेक्शन 125 ऑफ सीआरपीसी, और अगर कोई वुमेन अपने आप को मेंटेन नहीं कर पा रही एंड टू सस्टेन हरसेल्फ, अपने आप को सस्टेन करने के लिए उनको maintenance चाहिए, तो वो 125 सीआरपीसी में maintenance को क्लेम कर सकती है फ्रॉम हर हस्बैंड। नाउ ये जो सेकंड लॉ पॉइंट है इसको रीड कीजिए। Section 125 of the CrPC applies to all non Muslim divorced women as well. All non Muslim divorced women, क्या मतलब बना इसका?
यानी कि muslim रिलीजन के अलावा जितनी भी वुमेन है अगर उनका डाइवोर्स होता है तो 125 सीआरपीसी में वो भी मेंटेनेंस लिख सकते हैं। तो क्या 125 सीआरपीसी एक divorced muslim women के लिए, के, के लिए यूज नहीं किया जा सकता? द आंसर इज किया जा सकता है। यही हमारे पास एक लैंडमार्क यहां पर पॉइंट है कि देखिए कि जितने भी muslim divorced women है उनके ऊपर भी सेक्शन 125 ऑफ द सीआरपीसी अप्लाई करेगा, अप्लाई करेगा। नाउ सी, अब हम लोग अगर बात करें कि एक muslim मैरिड वुमेन है तो वो कौन से कौन से लॉ में शादी कर सकते हैं, इसको पहले आप लोग फ्लो चार्ट के साथ समझिए and then you will be able to understand it very very easily. एक muslim मैरिड वुमेन है, राइट, एक muslim मैरिड वुमेन है, मैरिड वुमेन है। अब इन्होंने शादी करी है या तो as per the personal law, as per the personal law इन्होंने मैरिज कर ली, यानी कि muslim law के अकॉर्डिंग ही इन्होंने शादी करी, या फिर इन्होंने मैरिज करी है as per the special marriage act. Special marriage act में भी ये लोग शादी कर सकते हैं। वेरी सिंपल थिंग, कोई भी कर सकता है इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी रिलीजन। अगर किसी को शादी करनी है वो स्पेशल मैरिज एक्ट में भी जाके शादी कर सकता है। तो दो लॉस में ये लोग शादी कर सकते हैं। अब मैं मानता हूं कि इनका हुआ divorce, Muslim divorced women, Muslim divorce women, यानी कि पर्सनल लॉ में यहां पे इनका डाइवोर्स भी हो चुका है, पर्सनल लॉ में इनका डाइवोर्स भी हो चुका है, और अगर इन्होंने स्पेशल मैरिज एक्ट में शादी करी थी तो इसी लॉ के अकॉर्डिंग यहां पर डाइवोर्स भी हो चुका है, स्पेशल मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग भी डाइवोर्स हो चुका है। अब क्या होगा, अब क्या होगा? Now where can they claim maintenance? अगर हम बात करें पर्सनल लॉ की, अगर हम बात करें पर्सनल लॉ की, तो देखिए 1986 में, 1986 एक्ट के अकॉर्डिंग, जो कि एक स्पेशली एक्ट बनाया गया था for the protection of the Muslim women, वहां पर मेंटेनेंस क्लेम करी जा सकती है। पॉइंट नंबर वन कि अगर muslim पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग शादी हुई थी तो पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग ही डाइवोर्स होगा, तो मेंटेनेंस कहां पे क्लेम करी जा सकती है? अंडर द 1986 एक्ट, यानी कि पर्सनल लॉ से अंडर ही। बट अगर पर्सनल लॉस के अंदर शादी हुई है तो क्या 125 ऑफ द सीआरपीसी में मेंटेनेंस मिलेगी? क्या 125 ऑफ द सीआरपीसी में मेंटेनेंस मिलेगी, जो कि एक फास्ट रिलीफ देता है, एक सेकुलर प्रोविजन है? The answer is yes. Supreme court ने हमें बताया कि 125 ऑफ द सीआरपीसी भी अप्लाई करेगा और यहां पर भी मेंटेनेंस प्रोवाइड करी जाएगी।
चाहे muslim पर्सनल लॉस के अकॉर्डिंग मैरिज है तो मेंटेनेंस भी यहां पर पर्सनल लॉस के अकॉर्डिंग भी मिलेगी एंड 125 ऑफ द सीआरपीसी में भी मिलेगी, और दोनों, दोनों के लॉस में जितनी मेंटेनेंस प्रोवाइड की गई है वो आपस में एडजस्ट कर ली जाएगी, दोनों की मेंटेनेंस अमाउंट को कंसीडर किया जाएगा। नाउ यू सी, अगर शादी करी जाती है स्पेशल मैरिज एक्ट में, तो स्पेशल मैरिज एक्ट में अगर शादी करी जाती है तो एक तो यहां पर मेंटेनेंस का प्रोविजन हो जाएगा स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर ही, डाइवोर्स हो चुका है तो स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर भी तो यहां पर एक मेंटेनेंस का प्रोविजन है, द आंसर इज यस, तो वहां पर भी मेंटेनेंस को क्लेम किया जा सकता है, प्लस सेक्शन 125 ऑफ द सीआरपीसी में भी मेंटेनेंस को क्लेम किया जा सकता है। तो हमें क्या बताया जा रहा है कि चाहे तो स्पेशल मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग शादी करी गई, वहीं पे डाइवोर्स हुआ, 125 सीआरपीसी की एप्लीकेशन तब भी मेंटेनेबल है, और चाहे मैरिज करी जाती है पर्सनल लॉस के according, then also section number 125 CrPC की एप्लीकेशन मेंटेनेबल होगी, उसमें भी आपको यहां पर, अ, मेंटेनेंस अमाउंट मिलेगा। बट अब मुझे एक चीज बताइए कि अगर पर्टिकुलरली 1986 एक्ट में अगर मेंटेनेंस अब मिल चुकी है, अगर 1986 एक्ट में मेंटेनेंस ऑलरेडी मिल चुकी है, तो क्या 125 ऑफ द सीआरपीसी एप्लीकेशन में इस अमाउंट को कंसीडर किया जाएगा? The answer is yes. Application भी मेंटेनेबल होगी, प्लस जो अमाउंट यहां पर दे दिया गया उसको यहां पर कंसीडर किया जाएगा, यानी कि अमाउंट को एडजस्ट कर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि दोनों लॉस में अलग-अलग लॉस में मेंटेनेंस मिल रही है तो डबल मेंटेनेंस मिल रही है, नो, अमाउंट को कंसीडर कर दिया जाएगा, but application is maintainable under both the sections. Same thing in the special marriage act as well, कि अगर एक बार स्पेशल मैरिज एक्ट में मेंटेनेंस मिल चुकी है तो भैया 125 ऑफ द सीआरपीसी की एप्लीकेशन भी मेंटेनेबल है, बट, बट उस लॉस को भी, उसको भी यहां पर, आ, अमाउंट को भी कंसीडर किया जाएगा, राइट। तो यू सी, अब आप इस लॉ को अगर रीड करें, यहां पर हमें Supreme Court की जजमेंट ने क्या बताया, you can understand it very easily. In so far as the divorced Muslim women are concerned, अगर एक डाइवोर्स muslim women की बात करी जाए तो section 125 of the CrPC applies to all such Muslim women, चाहे मैरिड हो चाहे डाइवोर्स हो, under the special marriage act, in addition to the remedies available under the special marriage act. कि स्पेशल मैरिज एक्ट में तो जो रेमेडी आपको मिलेगी वो मिलेगी, 125 ऑफ द सीआरपीसी भी एप्लीकेबल होगा अगर स्पेशल मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग शादी होती है। सेम थिंग हमें यहां पे बताई गई है, if a Muslim women are married and divorce under the Muslim law, यानी कि पर्सनल लॉज में शादी हुई और पर्सनल लॉज में डाइवोर्स हो चुका, then also section 125 of the CrPC as well as the provisions of the 1986 1986 एक्ट भी यहां पर एप्लीकेबल होगा। एंड यहां पर एक ऑप्शन दिया जाएगा कि आपको मेंटेनेंस कहां पर लेनी है, चाहे 1986 में एप्लीकेशन फाइल करो, चाहे 120 में फाइल करो, तो चाहे आप दोनों लॉस में ही इस एप्लीकेशन को फाइल करो। अगर आप दोनों लॉ में करते हैं तो अमाउंट को कंसीडर करके एडजस्ट कर दिया जाएगा as per section number 127 clause 3 clause B of the, uh, CrPC, CrPC के लॉ के अकॉर्डिंग। Now you see कि 2019 में हमारे पास एक landmark judgment आई थी जिसने कि ट्रिपल तलाक को, इंस्टेंट ट्रिपल, ट्रिपल तलाक को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया था। Now see, अगर एक इलीगल डाइवोर्स हुआ हो as per the provisions of the 2019 act, और ये जजमेंट कौन सी थी, Shayara Bano versus Union of India के केस में ट्रिपल तलाक को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया था। हमें क्या बताया जा रहा है कि अगर ट्रिपल तलाक के तरह कारण अगर किसी ने इलीगल डाइवोर्स भी दिया हो तब भी 125 सीआरपीसी अप्लाई करेगा। और यहां पर एक Muslim divorced women section number 5 of the 1986 act के अकॉर्डिंग एक सबसिस्टेंस अमाउंट भी क्लेम कर सकती है। मेंटेनेंस वो क्लेम कर ही सकती है, उसके साथ साथ एक सबसिस्टेंस अलाउंस भी वो क्लेम कर सकती है as per section number 5 of the act. If during the pendency of the petition filed under section 125 of CrPC a Muslim di-, Muslim woman is divorced, then she can take the recourse of section 125 of the CrPC and file a petition under 2019 Act. कि भैया कहीं पर भी वो मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है, 125 सीआरपीसी तो हमेशा एप्लीकेबल होगा ही होगा। You see, ये जो लॉ था पहले कि शायरा, आ, क्या बोलते होते हैं, आ, जो हमारा ये, आ, 1985 का जो केस था जिसमें हमें ये चीज बताई गई थी कि इररिस्पेक्टिव ऑफ एनी रिलीजन सभी को मेंटेनेंस मिलेगी 125 में, it was regarding the married women. अब डाइवोर्स वुमेन के ऊपर ही भी कंप्लीटली एप्लीकेबल कर दिया गया, चाहे वो डाइवोर्स किसी भी लॉ के अकॉर्डिंग लिया गया हो। So this is the landmark judgment of the Supreme Court जो कि हमने यहाँ पे डिस्कस करी है, Mohammed Abdul Samad versus state of Telangana. ये जजमेंट आपके प्रीलिम्स के लिए भी और मेन, मेंस के लिए भी ये एक इंपॉर्टेंट जजमेंट बन जाती है। आने वाले सारे के सारे एग्जामिनेशंस में आपको प्री में जजमेंट का नाम पूछा जा सकता है, 125 सीआरपीसी का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, प्लस मेंस में तो आपको इसमें से एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन इजिली पूछा जा सकता है। सो, इस तरह की जजमेंट्स को मेरे साथ बने रहने के लिए आप लोग मेरे साथ Telegram पर जुड़ सकते हो, MinistryofLegalAffairs के चैनल को आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। डेली आपको इस तरह की नोटिफिकेशंस देखने को मिलेंगी। I will see you guys again live in the class. Thank you so much.